अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्लास फोर्थ अपनी मैथ्स की बुक देखिए, मैथमेटिक्स। स्टूडेंट्स, इसमें हम लोग अपना फाइनल का सिलेबस कंप्लीट कर रहे हैं। फाइनल मींस एस ए टू। इसमें मैंने चैप्टर आप लोगों को बताए थे, lesson number ten geometry, part number जो कि हम टेन में कंप्लीट कर चुके हैं। पार्ट लेसन नंबर इलेवन मनी, हम पार्ट नंबर जो कि इलेवन में कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट आज हम पढ़ेंगे lesson number twelve data handling, part number twelve. Last chapter है फाइनल एग्जाम का, one hundred fifty five page number निकाल लिए, लेसन नंबर है ट्वेल्व और लेसन नेम क्या है, डाटा हैंडलिंग। ठीक है, पेज नंबर है one hundred fifty five, lesson number twelve, lesson name है डाटा हैंडलिंग, पार्ट नंबर क्या शो करेंगे ट्वेल्व। और यहाँ पर हमें डेट शो करनी है जब भी आप लोग को ये वीडियो अपलोड होती है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट आ जाइए, एक्सरसाइज पर देखते हैं हम। एक्सरसाइज इसकी कहाँ स्टार्ट है, एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट वन। ठीक है स्टूडेंट्स, पेज नंबर है one hundred fifty eight, page number one hundred fifty eight, exercise twelve point one, question number part number twelve यहाँ भी शो करेंगे स्टूडेंट्स और यहाँ पर डेट शो करनी है। क्वेश्चन नंबर वन है, given below is a pictograph showing the favourite sport of students of a particular class, answer the questions that follows. कह रहे हैं आपको यहाँ पर एक पिक्टोग्राफ गिवन है, कह रहे हैं इसको देखकर आपको इन क्वेश्चंस के कुछ आंसर्स देने हैं। ठीक है, क्या शो कर रहा है ये, स्पोर्ट्स यानी गेम के नेम है और यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं, यानी कि इतने स्टूडेंट्स जो हैं वो ये स्पोर्ट्स खेलते हैं, ठीक है, प्ले करते हैं। और वन स्टूडेंट जो है वो थ्री स्टूडेंट के बराबर है। It means one two three four five है अगर, तो ये हो जाएगा five into three, five three ज़ा कितना हो जाएगा फिफ्टीन। वन टू थ्री फोर है अगर ये, तो ये हो जाएगा four into three, four three ज़ा ट्वेल्व। वन टू है ये, तो ये हो जाएगा two into three, two three ज़ा सिक्स। वन टू थ्री ये हो जाएगा three into three, it means three three ज़ा नाइन। अब नेक्स्ट है A part, which is the most favourite sport. सबसे ज़्यादा फेवरेट कौन सा है बच्चों का, ज़्यादा जो खेलने वाले हैं क्रिकेट। नेक्स्ट है which is the least favourite, least यानी सबसे कम है वॉलीबॉल। स्पोर्ट्स के नेम बताने हैं, स्टूडेंट्स नहीं बताने कि कितने स्टूडेंट्स जो हैं वो उनको प्ले करते हैं। नेक्स्ट है question C part, how many students like lawn tennis. कह रहे हैं कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो लॉन टेनिस को पसंद करते हैं, तो लॉन टेनिस यहाँ देखेंगे one two three, three into three करेंगे इक्वल आ जाएगा नाइन। नेक्स्ट है D, how many students like volleyball. कह रहे हैं कितने स्टूडेंट्स हैं जो वॉलीबॉल पसंद करते हैं, तो वॉलीबॉल हमें यहाँ पर गिवन है वन और ये वन टू और ये हर एक बच्चा थ्री के बराबर है, तो टू थ्री ज़ा सिक्स। नेक्स्ट है E, how many students are there in the class. अब क्लास में टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, तो इनको सबको काउंट कर लिए, fifteen plus twelve plus six plus nine.
ठीक है, तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा 42, काउंट कर लेंगे हम लोग। नेक्स्ट है question number 2, give below is the data showing the favourite pet animals. Data showing बनाना, डाटा शो बनाना करना है हमें, पिक्टोग्राफ बनाना है, सॉरी, ये कह रहे हैं पेट एनिमल्स गिवन है of some children, of number और नंबर ऑफ चिल्ड्रंस गिवन है। कह रहे हैं कि हॉर्स है 20 स्टूडेंट्स, कैट 30, डॉग 50, फिश 10 और काउ 20, गॉट 10। ये हमें क्या है, नंबर ऑफ एनिमल्स हैं और ये एनिमल्स हैं। तो इनको हम इसको कॉपी में करेंगे, तो अपनी कॉपीज़ को ओपन करेंगे स्टूडेंट्स। देखिए एक साइड में मैंने पेट्स लिखे हैं, क्या क्या है, horse, cat, dog, fish, cow, goat. Horse कितनी है 20, कैट 30, डॉग 50, फिश 10, काउ 20, गॉट 10। एक साइड में पेट्स और दूसरे साइड में नंबर ऑफ चिल्ड्रंस। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 है read the pictograph given below and answer the following questions. ये भी सेम है, कह रहे हैं आपको इसको रीड करना है, एक साइड में फ्लावर है और ये जिनको ये पसंद है, तो 1 2 हर एक जो है वो 5 के बराबर है। 1 2 3 ये हो जाएगा 3 into five is equal to fifteen. ये आप लोगों को ये जो मैंने लिखा है ये लिखना ज़रूरी नहीं है, ये क्वेश्चंस के आंसर देना कंपलसरी है। 1 2 3 4 5 6, तो ये हो जाएगा 6 into five is equal to thirty. 1 2 2 into five is equal to ten. 1 2 3 3 into five is equal to fifteen. 1 2 3 4 4 into five is equal to twenty. 1 2 3 4 5 5 into five is equal to twenty five. ठीक है, पेज नंबर 158 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट आ जाइए question number, sorry page number 159। अब इसी से रिलेटेड हमें क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। Which is the most favourite flower, सबसे ज़्यादा फेवरेट कौन सा है, तो जो जिसमें ज़्यादा लोग हैं तो किसमें है, 30 रोज़ में। ठीक है, तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा रोज़। नेक्स्ट है which is the least favourite, सबसे कम कौन सा है हमारा, तो सबसे कम है हमारा ये पर्सन है 10, वो है हिबिस्कस, तो यहाँ पर हमारा हो गया हिबिस्कस। नेक्स्ट है C, how many persons like jasmine, jasmine कितने पर्सन को पसंद है, तो जास्मिन में आ जाइए, ये है जास्मिन 1 2 3 और 3 यानी एक स्टूडेंट, एक जो बच्चा है वो 5 के बराबर है, 3 into five is equal to fifteen, तो यहाँ पर हम इसी तरीके से लिखेंगे 3 into five is equal to fifteen. ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट है फिर हमारा नेक्स्ट है question, next D question, how many persons like daisy. अब डेजी कितने पर्सन्स को पसंद है, तो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन यहाँ पर चेक करते हैं। Daisy 1 2 3 4, 4 into five equal twenty, तो यहाँ पर आ जाएगा 4 इंटू फाइव इक्वल ट्वेंटी। नेक्स्ट है how many persons like asters, asters किसको पसंद है, यहाँ पर चेक करते हैं 1 2 3 4 5, means 5 into five is equal to twenty five, ये हो गया हमारा फाइव फाइव ज़ा इक्वल ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट एफ है how many people were surveyed, कितने टोटल पीपल कितने थे, तो ये थे 23, 23 इंटू फाइव कर देंगे हम तो ये हो जाएगा 115। ठीक है, ये हो गया हमारा एक्सरसाइज 12.1। अब नेक्स्ट आ जाइए, एक्सरसाइज है 12.2। क्वेश्चन नंबर 1 है, इसमें भी ग्राफ गिवन है, क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। क्वेश्चन नंबर इसमें ए है, during which day the maximum number of motorcycles were sold, किसमें है सबसे ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा अगर हमने देखी तो ये है फ्राइडे। बी है during which day the minimum number of motorcycles, कह रहे हैं सबसे कम किसमें बिकी है, तो ये है हमारा ट्यूसडे, सबसे कम है। देखिए ट्यूसडे कितनी है, सिर्फ 20। ये मोटरसाइकिल्स हैं, इतनी मोटरसाइकिल्स जो है वो इतने इतने डेज में सोल्ड होती हैं, बिकती हैं यानी सेल होती हैं। नेक्स्ट है C, during which days, sorry during which two days and equal number of motorcycles were sold, कह रहे हैं वो कौन से दो बराबर दिन हैं जिसमें दोनों में ही बराबर, अ, सोल्ड हुई है मोटरसाइकिल्स। तो यहाँ पर अगर हम चेक करें, एक है संडे और संडे के साथ साथ एक है, अ, सॉरी यहाँ पर है संडे और संडे के साथ साथ दूसरा है थर्सडे, ये दोनों जो हैं ये हमारे सेम है, ठीक है। वो कितने हैं 60, तो हमें वो डेज बताने हैं, तो संडे कॉमा थर्सडे एंड लिख दिया मैंने, थ-, संडे एंड थर्सडे। थर्सडे की स्पेलिंग अगर यहाँ ना क्लियर हो तो यहाँ से दोनों लिख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है D, how many motorcycles were sold on Monday, Monday में कितनी सोल्ड हुई हैं, तो ये है 90 मोटरसाइकिल्स। मंडे में आ जाइए, ये है मंडे, मंडे कहाँ है 90। नेक्स्ट है E, how many motorcycles were sold on Saturday, Saturday में कितनी हुई है, ये है सैटरडे, सैटरडे में यहाँ पर आ जाएंगे तो ये है हमारी 40, तो यहाँ पर आ गया 40 motorcycles. Next question number 2 में हमें इसमें ग्राफ बनाना है। बार ग्राफ, ये बनाने का तरीका है बार ग्राफ को। नेक्स्ट है इसमें देखिए एक साइड में क्या लिखे हैं हमें सब्जेक्ट्स और दूसरे साइड में है इनके मार्क्स, ठीक है, सब्जेक्ट्स और मार्क्स। तो मैंने यहाँ पर लिखे हैं सब्जेक्ट क्या क्या है, English, Hindi, maths, science, GK. Marks है इंग्लिश में 60, हिंदी में है 80, मैथ्स में है 70, साइंस 60, जीके 80, ठीक है। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 2। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3, गिव बिलो, ये भी हमें बार ग्राफ गिवन है, इसके क्वेश्चन देने हैं। ए है which student score the maximum point, सबसे ज़्यादा किसके पॉइंट हैं, तो सबसे ज़्यादा अगर देखे जाएँ तो यहाँ पर है 350 और किसके हैं ये हैप्पी के, तो आंसर हो जाएगा हैप्पी। हमें मार्क्स नहीं बताने, हमें स्टूडेंट बताना है, ये सब स्टूडेंट्स के नेम है और ये आपके गेमिंग, गेम मार्क्स हैं, तो ये हो जाएगा हमारा हैप्पी। नेक्स्ट है B, which student score the minimum point, सबसे कम किसके हैं, तो अगर यहाँ पर चेक किया जाए तो सबसे कम जो है वो है जॉन, सिर्फ उनके 100 मार्क्स हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा जॉन। नेक्स्ट है C, which two students score the equal number of points, कह रहे हैं वो दो बच्चे कौन हैं जिनके दोनों के ही बराबर हैं, तो अगर हमने यहाँ देखा निशा और सचिन जो है इन दोनों के क्या हैं बराबर हैं, तो हमने लिखा निशा एंड सचिन। नेक्स्ट है D, who scored 150 points, 150 points किसके हैं, तो यहाँ दोनों में चेक कर लें, 150 पॉइंट्स जो है 150 ये है, 150 अगर हम लाइन लेकर जाएं तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा हमीद पे, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा हमीद। नेक्स्ट है E V, who score 300 points, 300 points किसके हैं, 300 है हमारे यहाँ पर, 300 हैं प्रियंका की, ठीक है, तो ये हो गया ई। पेज नंबर 161 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट है फिर कुछ पेज नंबर है 162, यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 4 है ये आप लोग इसको होमवर्क में करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। सेम क्वेश्चन है जैसे मैंने पीछे भी आप लोग कराए हैं और यहाँ पर आप लोग का फाइनल कोर्स कंप्लीटेड, फाइनल या फिर ऐसे 2 दोनों कह सकते हैं, ठीक है। 3 चैप्टर्स पढ़ने थे, 3 चैप्टर्स मैंने आप लोग को बुक में और वर्क कॉपी में दोनों में ही वर्क करा दिया है। यहाँ तक सभी को अपना फाइनल का सिलेबस कंप्लीट करना है, ठीक है। Thank you.